असलाम अलेकूं, वेलिकम टुशाकीचर, आप सब कैसे हो, आज बनाने जाने हूँ, बीन्स और डाल का चार, तो चलिए बनाते हैं, बीन्स का चार बनाने के लिए क्या क्या चाहिए बताती हैं, यहाँ पर बीन्स, यह पाव किलो ली हूँ, धो कर अच्छे से मैं रख ली दोसुगिरम, तुवर की दाल, यहाँ पर नमक, एक निम्बू जितना इमली भीगो कर रख ली हूँ, इमली, यहाँ पर मसाले, चार के लिए मसाले क्या क्या चाहिए, लाल मिर्च, प्यास, लसन, हरिया धन्या, जीरा, काली मिर्ची, और यह तड़के के लिए करे पता और यहाँ पर हमें, मैं यह तीन चीज़ लिए हूँ, कच्चा नारेल, कद्दू कस करके रख ली हूँ, और बारिक, प्यास काट कर रख ली हूँ, करी पता, नारेल, प्यास, करी पता, यह हमें इसमें से थोड़ा बीन्स, डाल, काड के हमें चाकना बना लेना है, चार के अभी मैं बताती हूँ, यह के से बनाते हैं, यहाँ पर ग्यास आन कर ली हूँ, मैं कुकर को भी रख ली हूँ, सबसे पहले हमें डाल को डाल लेना है, मैं धोगर पानी डाल कर रख ली हूँ, यहाँ पर डाल डाल ली हूँ, अभी बीन्स, मैं बीन्स को भी धोगर रख ल फिर इसका पानी निकाल कर हमें इससे सप्रेट करना है, मैं दिखा कर देती हूँ आपको एक गिलास फिर मैं और आधा गिलास डाल रहे हूं, अभी इसमें नमक लेती हूं मैं, नमक यहां आधा टीस्पून जितना ले रहे हूं मैं, बस हमें इतना चाहिए नमक, अब मैं कुकर को धकर रख दे घघ और ab Cancer की अब इसका अबास न्यां के इसे अब इसका मसाली कर लिए दूसरा इसकर स्टो आन पर ककर दी हूं और मसाले मसाली हमें भूनना है चार के मसाले भूनकरी पेसना है सबसे पहले मैं इसमें प्यास नहीं हूँ प्यास को हमें थोड़ा घूनना है थोड़ा गोल्डन व्रोन होने तक हमें प्यास को भूनना है मैं बड़ी बड़ी प्यास काती हूँ बड़ी तुकड़ों में क्यूंके पीस ना है घूनकर पीस ना है इसलिए मैं बड़ी काती मिठम जाश चांगाई का यही ऎक प्यास की प्यास है की ते चांगे प्यास को इतना ही भून गार आप यह एक आटmaybe कर ले अब वी इसमे लसन दालना गझाए छोठे काल्याई अलसन के मैं पंद्रा से पिस काल ca he लशन के, इसे भी भून लेना है, और यहांपर लाल मिर्ची, एक दस लाल मिर्ची इतने हैं, इसे भी हमें भूनना है, चार का मसाला भून करी दालना है, इसमें, कच्छा मसाला नहीं दालना है, चार का मसाला भून करी दालना है, यहांपर मिर्ची लशन भून चुके हैं, अभी यहाँ पर एक टीस्पून भरकर जीरा और थोड़ी सी ले रहे हुआ जीरा और यहाँ पर एक टीस्पून भरकर काली मिर्ची इसे भी हमें भून लेना है यह अच्छे से भून लेना है फिर इसको ग्यास बन कर देती हुआ बस ग्यास को बन कर दे इसी गरम में हमें जी जल जाता है यह यह मसाला तयार हो गए अब भी मैं यह पीस कर बताती हूं आपको यहां पर पूरा मेजार में डाल लेती हूं मसाले को इसके साथ हमें थोड़ा सा हर्याधनिया भी इसमें डाल लेना है यहां पर हर्याधनिया मैं धोकर रख ली हूं हर्याधनिया यह हो गया अभी इसे भी पीस लेना है मैं निकाल कर बताती हूं डाल भी निकाल कर बताती हूं डाल को भी हमें पीसना है यहां एक सीटी आ गई है अभी मैं इसे खोल लेती हूं खोल कर इसमे की डाल निकाल लेती हूं निकाल कर मैं जितना हमें चाकने के लिए चाहिए उतना निकाल कर बागी की डाल हमें पीछना है मसाला भी पीछना है और डाल भी पीछना है मुझे कमेंट्स में बोले थे बना कर बताने के लिए बीन्स का चार बीन्स के चार के साथ डाल जाती है आप चाहे तो लोबे डाल सकते हैं या मूं भी डाल सकते हैं मैं आपके लिए इजी के लिए डाल और बीन्स का चार बना कर बता रही है आप इसे ट्राय कीजे, बना कर खाईए, बहुत अच्छा रहता है, बहुत टेस्टी रहता है ये चार, इसे जरूर से बना कर खाईए, और मեरे चानल को like, subscribe करना मत घुले, जरूर से कीजिए, अभी मैं इसे निकाल लेती हकने, इसका पानी डाल का भी मैं अलग से काल लेती ह यहां पर देखें, दाल भी गल्चुकी है, दाल को पूरी नहीं गलाना, आधी बहुत गलाना है, यह देखें, बस, इतनी गल्णा है, और बीन्स भी गल्चुकी, अभी इसका पानी निकाल कर मैं पीशने के लिए हमें कितनी दाल चाहिए बताती हूं, यहां पर मैं पीशने क के लिए मिकालते हूं बस इतनी दाल चाहिए पीसने के लिए और इस दाल और बीन्स को हमें इसे चाकना बनाना है यह भी बहुत टेस्टी रहता है चार के साथ इसे खाई यह बहुत अच्छा रहता है अभी मैं इस मसाले को भी पीस लेती हूं और इस दाल को भी मैं पीस कर ब हमें सालन बनाना है और ये मैं चाटने के लिए निकाल ली हूँ अभी मैं एक पैन रख लेती हूँ यहाँ पर मैं छोटा बरतन रख ली हूँ अभी इसमें मैं तेल ले रही हूँ तेल यहाँ पर आदा कब जितना मैं तेल ली हूँ थोड़ा सा यहाँ पर तेल गरम हो चुक अब इसमें करी पता, करी पता है 10-15 करी पता है, जो मसाला भून कर पीस कर रख ले थे, अब इसमें डाल लेकिए ग्लिष हो गया, जो डाल मैंने पीस कर रख लिए उसे भी मैं इसमें डाल लेते हूं इसे अच्छे से हमें मिला लेना है इसे, यहाँ पर इमली का पानी, यह हो गया, दाल हो गया, मसाला हो गया, तडके में, अब इहाँ इमली का पानी तेज नहीं चाहिए तो आप जो भुना हुआ मसाला थोड़ा अलग सा रख लेना फिर इसमें मिलाते जाना आपको तीखा कि जितना चाहे आप देखकर उसमें डाल लेना नमक तीखा अभी यहां पानी डाल का पानी मैं निकालकर रख ली थी ना अभी इसे भी इसमें डाल लेना ना गाड़ा ना पतला अभी मैं इसमें नमक लेती हूँ कुए हमें सालन में नमक नहीं गया है चार में नमक नहीं गया है इसी लिए मैं नमक यहाँ पर मुझे जितना चाहिए मैं देख कर ले रही हूँ आप देख कर ले लेना आप यहाँ पर नमक अभी इसको अच्छे से मिला ले दिए इस वखत आप नमक और मिर्ची चक कर लेना एक बार चक कर लेना ये कुब लाने तक हमें सालन को अच्छे से पकाना है यानिकि बीन्स के चार के लिए ये देखे इतना गड़ा सीख चाहिए ज्यादा गड़ा नही ज्यादा पतला भी नहीं यह कुबा लाने तक मैस पर रख देती हूं, यहां पर प्यान रख ली हूं है, अभी प्यान में हमें चाकने को बगारना है, यहां पर तेल ले रही हूं है, दो से तीन टीस्पून जितना तेल ले रही हूं, बस, यहां पर मैं करी पता ले रही हूं सबसे पहले, अभी यहां करणची मुंने आने से बहुत अची लग पियास को घ्यास को मैं यहाँ घ्यास को को पात豌ण फले गये शयादा नहींड यहीं इतना हुषवी इतना नहिसित अलिसद भजार, के वीotto मां नगभेल को तरग के नहींता है डाल और बीम्स को डाल लेती हैं यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पोड़र जाल रहे हैं आप चाहे तो काली मिर्ची पोड़र भी इसमें डाल सकते हैं थोड़ा सा इसमें डाल रहे हैं और यहाँ पर नमक नमक चाहिए हमें इसलिए थोड़ा सा नमक और यहाँ पर नारल जो कदुकस करके रख ली थी मैं नारेल को यह कचा नारेल है इसे भी हमें इसमें दाल लेना है अब इसे अच्छे से मिला लेना चार का चाकना तयार हो गया चार भी तयार हो गया और चाकना भी तयार हो गया अभी मैं आपको प्लेट में निकाल कर मैं बताती हूं आपके मैं निकाल कर बताती हूं बीन्स का चार अभी यहां पर बीन्स और डाल का चाकना भी निकाल कर मैं बताती हूँ देखें यहां पर बीन्स का चार और बीन्स का चाकना तयार हो गया है देखें चार में बना कर बताई हूँ बीन्स और डाल का चार बना कर बताई हूँ और मेरे चानल को लाइक, सब्सक्राइब कीजिए, दुआ में याद रखिए कल फिर मैं मिलूंगी नए रेसिपी के साथ अल्ला हपीश